Hello everyone, welcome back to let's learn everyone. एक बार फिर से लेकर आई हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग और यूज़फुल वीडियो, जिसमें मैं आपके साथ शेयर करूँगी कुछ common English idioms and phrases with their meanings, मतलब रोज़ बोले जाने वाले इंग्लिश फ्रेजेस। इस वीडियो में मैं आपके साथ ए से एच तक के इडियम्स और फ्रेजेस शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो को एंड तक देखें क्योंकि सारे इडियम्स बहुत ही यूज़फुल हैं। तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और शेयर करें। फर्स्ट इडियम है against the grain. Against the grain का मतलब होता है स्वभाव के विरुद्ध या आदत के खिलाफ। एग्जाम्पल है she is very friendly person but I don't know why her behaviour is against the grain these days. मतलब वह बहुत मिलनसार व्यक्ति है, लेकिन मुझे नहीं पता कि उसका व्यवहार इन दिनों उसके स्वभाव या उसकी आदत के खिलाफ क्यों है। मतलब जैसा फ्रेंडली उसका नेचर है उसके अगेंस्ट क्यों है, मतलब वो रूड क्यों है। नेक्स्ट है ऑल थम्स। ऑल थम्स का मतलब होता है बेढंगा, फूहड़, अनाड़ी या ख़राब। मतलब किसी काम को करने में अनाड़ी, जिसको बोल सकते हैं हम कि जिसको वो काम आता ना हो। एग्जाम्पल है I am all thumbs with drawing but my daughter is great at it. मतलब मैं ड्राइंग करने में अनाड़ी हूँ या फूहड़ हूँ, मुझे नहीं आती है, लेकिन मेरी बेटी इसमें बहुत अच्छी है। तो ऑल थम्स का मतलब होता है बेढंगा, फूहड़, अनाड़ी या ख़राब। नेक्स्ट है एडलिब। एडलिब का मतलब होता है बिना तैयारी के, तत्काल, फ़ौरन या तुरंत कुछ करना। मतलब बिना किसी प्री प्रिपरेशन के तुरंत ही कुछ करना। एग्जाम्पल है he never crams things, he just adlib the whole speech in front of his audience. मतलब वह कभी चीज़ों को रटता नहीं है, वह सिर्फ अपने दर्शकों के सामने पूरा भाषण बिना तैयारी के या तुरंत दे देता है। क्रैम का मतलब होता है रटना और एडलिब मतलब बिना तैयारी के। नेक्स्ट है ballpark figure. Ballpark figure का मतलब होता है अनुमानित संख्या, लगभग संख्या या अनुमानित गिनती। मतलब एग्जैक्ट फिगर ना होकर अनुमानित यानी कि एस्टिमेट। एग्जाम्पल है I save a ballpark figure of twenty percent from my salary every month. मैं हर महीने अपने वेतन से बीस प्रतिशत का अनुमानित आंकड़ा बचाता हूँ। मतलब अपनी सैलरी में से बीस परसेंट सैलरी बचाता हूँ। अनुमानित मतलब कभी बीस परसेंट बचा लेता हूँ, कभी ज़्यादा कभी कम। नेक्स्ट है bark at the moon. Bark at the moon का मतलब होता है समय बर्बाद करना या भैंस के आगे बीन बजाना। हिंदी में हम जिसको बोलते हैं भैंस के आगे बीन बजाना। एग्जाम्पल है asking him to clean the room is just barking at the moon.
मतलब उससे कमरा साफ करने के लिए कहना सिर्फ समय बर्बाद करना है, मतलब कि भैंस के आगे बीन बजाना है। तो बार्क एट द मून का मतलब किसी से किसी काम के लिए कहकर समय बर्बाद करना। नेक्स्ट है कैरी वेट। कैरी वेट का मतलब होता है महत्व रखना, महत्वपूर्ण होना, प्रभावित करना या असर रखना। मतलब किसी की बात का बहुत ज़्यादा असर होना या महत्व रखना उसकी बात का। एग्जाम्पल है my parents opinions carry a lot of weight to our family members. मतलब मेरे माता पिता की राय हमारे परिवार के सदस्यों पर बहुत अधिक महत्व रखती है या उनकी राय हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा असर रखती है। तो कैरी वेट का मतलब होता है महत्व रखना। नेक्स्ट है कोल्ड शोल्डर। कोल्ड शोल्डर का मतलब होता है जानबूझकर ध्यान ना देना या जानबूझकर रूखा व्यवहार करना, मतलब जानबूझकर किसी को इग्नोर करके उसके साथ रूडली बिहेव करना। एग्जाम्पल है he is very upset because he is new in the office and most of his seniors are giving him the cold shoulder. मतलब वह बहुत परेशान है क्योंकि वह ऑफिस में नया है और उसके ज़्यादातर सीनियर्स उसके साथ रूखा व्यवहार कर रहे हैं या उसे इग्नोर कर रहे हैं, मतलब जानबूझकर उस पर ध्यान नहीं दे रहे हैं। तो कोल्ड शोल्डर का मतलब होता है जानबूझकर ध्यान ना देना या रूखा व्यवहार करना। नेक्स्ट है do one's bit. Do one's bit का मतलब होता है अपना फ़र्ज़ अदा करना या अपना कर्तव्य निभाना। मतलब किसी काम में या किसी चीज़ में अपने हिस्से का फ़र्ज़ निभाना या अपने हिस्से का जो काम है वो करना। एग्जाम्पल है everybody will have to do their bit if we are to finish the job on time. मतलब अगर हमें समय पर काम ख़त्म करना है तो सभी को अपना काम करना होगा या सभी को काम पूरा करने में अपना फ़र्ज़ अदा करना होगा या कर्तव्य निभाना होगा। तो do once bit का मतलब होता है अपना फ़र्ज़ अदा करना या कर्तव्य निभाना। नेक्स्ट है डार्क हॉर्स। डार्क हॉर्स का मतलब होता है छुपा रुस्तम या अप्रत्याशित विजेता, मतलब वो विजेता जिसकी उम्मीद ना हो या किसी काम को करने वाला वो व्यक्ति जिसकी उम्मीद ना हो कि वो इस काम को करेगा। एग्जाम्पल है you are such a dark horse, I had no idea that you will participate and win the competition. मतलब तुम बहुत छुपे रुस्तम हो, मुझे नहीं पता था कि तुम प्रतियोगिता में भाग लोगे और जीत जाओगे। मतलब मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि तुम प्रतियोगिता में पार्टिसिपेट करोगे और जीत भी जाओगे। नेक्स्ट है ईट क्रो। ईट क्रो का मतलब होता है गलती स्वीकार करना या अपनी गलती मानकर माफ़ी मांगना, यानी कि सबके सामने अपनी गलती स्वीकार करके किसी से माफ़ी मांगना। एग्जाम्पल है she will have to eat crow when the actual result of my exam will be declared. मतलब जब मेरी परीक्षा का वास्तविक परिणाम घोषित किया जाएगा तो उसे अपनी गलती माननी पड़ेगी। मतलब कोई जो ये सोचता है कि मैं एग्ज़ाम में पास नहीं हो पाऊँगा या फेल हो जाऊँगा, तो जब मेरी परीक्षा का वास्तविक परिणाम घोषित किया जाएगा तो उसे अपनी गलती मानकर माफ़ी मांगनी पड़ेगी। तो ईट क्रो का मतलब होता है गलती स्वीकार करना या अपनी गलती मानकर माफ़ी मांगना। नेक्स्ट है इंगेजिंग मैनर्स। इंगेजिंग मैनर्स का मतलब होता है अच्छा व्यवहार, शिष्टाचार या अच्छी आदतें, मतलब गुड मैनर्स। एग्जाम्पल है he became popular in the office because of his engaging manners. मतलब वह अपने अच्छे व्यवहार या शिष्टाचार या अच्छी आदतों की वजह से ऑफिस में लोकप्रिय हो गया। तो इंगेजिंग मैनर्स का मतलब होता है अच्छा व्यवहार, अच्छी आदतें या शिष्टाचार। गुड मैनर्स की जगह पर आप इंगेजिंग मैनर्स बोलकर एक अच्छा इफेक्ट बना सकते हैं सामने वाले पर। नेक्स्ट है फॉल्स अलार्म। फॉल्स अलार्म का मतलब होता है झूठी चेतावनी या झूठी अफवाह। मतलब कोई ऐसी अफवाह या कोई ऐसी बात जो बोली जाए कि होने वाली है या हो रही है लेकिन वो गलत साबित हो या होना। एग्जाम्पल है the fire service was called out but it was a false alarm. मतलब अग्निशमन सेवा को बुलाया गया था लेकिन यह एक झूठी अफवाह थी। अग्निशमन सेवा मतलब फायर फाइटर्स को बुलाया गया था कि आग लग गई है इसलिए बुलाया गया था, लेकिन यह एक झूठी अफवाह थी या झूठी चेतावनी थी। आग लगी नहीं थी, बस केवल एक यह अफवाह थी जो कि झूठी थी। तो फॉल्स अलार्म का मतलब होता है झूठी चेतावनी या झूठी अफवाह। अगला फ्रेज है fair weather friend. Fair weather friend का मतलब होता है अच्छे समय का साथी, वो साथी जो दुख में साथ ना दे, केवल आपकी हंसी खुशी में या अच्छे समय में आपके साथ हो। एग्जाम्पल है you can not rely on fair weather friends when you need help at your bad time. मतलब जब आपको अपने बुरे समय में मदद की ज़रूरत हो तो आप अच्छे समय के दोस्तों पर भरोसा नहीं कर सकते, क्योंकि अच्छे समय वाले दोस्त सिर्फ सुख में साथ देते हैं, दुख में नहीं। अगला फ्रेज है go to pieces. Go to pieces का मतलब होता है कठिनाई या दुख से घबराकर खुद पर संयम खो बैठना, मतलब कि बहुत ज़्यादा दुख की वजह से या बहुत ज़्यादा कठिनाइयों की वजह से टूट जाना या बहुत ज़्यादा दुख या घबराहट की वजह से नॉर्मली बिहेव ना कर पाना। एग्जाम्पल है when she heard the news of his father's death she went to pieces. यहाँ पर गो टू पीसेस की जगह पर वेंट टू पीसेस आया है क्योंकि यहाँ पर हम पास्ट में बात कर रहे हैं। सेंटेंस की हिंदी होगी जब उसने अपने पिता की मृत्यु की खबर सुनी तो वह टूट गई, मतलब दुख की वजह से टूट गई। बहुत ज़्यादा दुख की बात है कि उसके पिता की मृत्यु हुई तो उस खबर को सुनकर वो टूट गई। तो गो टू पीसेस मतलब कठिनाई से घबराकर या दुख से टूट जाना। नेक्स्ट है गेन ग्राउंड। गेन ग्राउंड का मतलब होता है कामयाबी हासिल करना, सफलता प्राप्त करना या अपनी पहचान बनाना। एग्जाम्पल है in a short span of time my new food delivery startup is gaining ground in our city. बहुत कम समय में मेरा नया फूड डिलीवरी स्टार्टअप मतलब बिजनेस हमारे शहर में अपनी पहचान बना रहा है। शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम का मतलब होता है बहुत कम समय में, और गेन ग्राउंड मतलब कामयाबी हासिल करना। नेक्स्ट ईडियम है hale and hearty. Hale and hearty का मतलब होता है चुस्त और तंदुरुस्त या स्वस्थ या स्वस्थ और आरोग्य।
Example is although my grandfather was hospitalised two weeks back he is hale and hearty now. मतलब हालांकि मेरे दादाजी दो सप्ताह पहले अस्पताल में भर्ती हुए थे, लेकिन अब वे स्वस्थ और तंदुरुस्त हैं या चुस्त और तंदुरुस्त हैं। तो हेल एंड हार्टी मतलब चुस्त और तंदुरुस्त। नेक्स्ट है have a cow. Have a cow का मतलब होता है क्रोधित और परेशान होना या बहुत ज़्यादा दुखी हो जाना, बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाना या बहुत ज़्यादा चिंतित या परेशान होना। बहुत ज़्यादा दुखी होने के लिए, बहुत ज़्यादा गुस्सा होने के लिए, बहुत ज़्यादा परेशान होने के लिए, तीनों के लिए ही हम हैव अ काउ को एज अ इडियम यूज़ कर सकते हैं। एग्जाम्पल है our class teacher had a cow when she caught students cheating during the exam. इसका मतलब होगा हमारी क्लास टीचर बहुत ज़्यादा गुस्सा थी जब उन्होंने परीक्षा के दौरान छात्रों को नकल करते हुए पकड़ा। यहाँ पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होने के लिए हैव अ काउ का यूज़ किया गया है। आप बहुत ज़्यादा दुखी होने के लिए, बहुत ज़्यादा चिंतित होने के लिए भी इसी फ्रेज़ का यूज़ कर सकते हैं। ये था आज का वीडियो जिसमें बहुत ही यूज़फुल डेली यूज़ इडियम्स मैंने शेयर किए। इन इडियम्स को आप अपने डेली कॉन्वर्सेशन में, रोज़ाना की बातचीत में यूज़ करके अपनी इंग्लिश को इफेक्टिव बना सकते हैं और सामने वाले पर अच्छा इंप्रेशन डाल सकते हैं। तो करती हूँ वीडियो को एंड। आई होप वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें।